नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल Indian murgi Palan में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन, सबसे किफायती और कम लागत का व्यवसाय है मुर्गी पालन। लेकिन दोस्तों, देसी मुर्गी अगर मिल नहीं रही है तो उसमें हम क्या कर सकते हैं? तो दोस्तों, RIR नाम की वैरायटी जो देसी पे क्रॉस है दोस्तों, उस ब्रीड का इस्तेमाल करके भी बहुत से युवा लाखों में मुनाफा कमा रहे हैं। दोस्तों, अगर आपके पास जमा पूंजी ज्यादा नहीं है, अगर आपके पास जगह कम है, अगर आपके पास लागत भी ज्यादा इन्वेस्ट करने की तैयारी नहीं है दोस्तों, तो आप एक छोटे से शहर में या गांव देहात में या बड़े से बड़े महानगर निगम जो होता है दोस्तों, वहां पर भी RIR इस मुर्गी का पालन पोषण करके हर माह दोस्तों 12,000 का मुनाफा कमा सकते हैं। यानी फार्म रहेगा दोस्तों बहुत ही छोटा, लेकिन उड़ान भरेगा बहुत बड़ी। लेकिन सोच लो दोस्तों कि अगर 100 RIR मुर्गी का पालन पोषण आप कर सकते हो तो दोस्तों आप अपने आप ही यहां पर हिस्ट्री क्रिएट कर रहे हो, यानी इतिहास दोहरा रहे हो दोस्तों कि 100 RIR मुर्गियों का फार्म डालकर आप आसानी से 12,000 का प्योर यानी शुद्ध लाभ मुनाफा कमा रहे। क्या दोस्तों आपको भी इतना मुनाफा कमाना है? क्या आपके पास भी जगह कम है? क्या आपके पास जमा पूंजी कम है? क्या आपके पास लागत भी कम है? दोस्तों अगर यही सवाल आपके मन में होंगे और आप एक बेरोजगार युवा होंगे दोस्तों, आप 10वीं 12वीं का क्लास यहां पर पूरा कर चुके होंगे या आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ होगा दोस्तों, लेकिन इस लॉकडाउन के कारण आपको जॉब नहीं मिल रहा होगा दोस्तों, तो आप सही जगह पर है। आप दोस्तों आसानी से मुर्गी पालन के व्यवसाय को चुनकर वहां पर 12,000 तक मुनाफा प्राप्त कर सकते हो और आपको जगह बढ़ाने के लिए वहां पर समय और पूंजी मिल गई दोस्तों, तो आप 12 क्या वहां पर 12, 24, 36, 48, 60 करते करते हर माह लाखों का मुनाफा भी कमा सकते हो। लेकिन दोस्तों शुरुआत कम से करो, मुर्गी पालन में आने वाली हर बीमारी सीखो, छोटी छोटी बातें जब तक बारीकी से नहीं सीखोगे तब तक आप बड़ा और बड़े स्केल पर व्यवसाय की ग्रोथ मत करिए, क्योंकि दोस्तों डायरेक्टली 1000 मुर्गियां लाकर कोई सक्सेसफुल नहीं हो सकता, लेकिन जो शुरुआत 20-30 मुर्गियों से करता है वह सफल होता है। तो चलो दोस्तों, क्या आपको जानना है कि कम लागत का यह व्यवसाय क्या सिखाता है? क्या आपको जानना है कि जमा पूंजी अगर कम हो, जमीन कम हो और लागत भी हमारे पास करने के लिए ज्यादा ना हो, तो ऐसे में हम 10 से लेके 12,000 का मुनाफा हर माह कमाते कमाते एक साल के बाद कैसे लाखों में मुनाफा कमा सकते हैं?
तो दोस्तों, अगर आप बेरोजगार होंगे तो कृपया यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए, आप यहाँ पर निराश नहीं होंगे और एक अच्छी खासी कंसेप्ट आपका इंतजार कर रही है। आपके लिए यह व्यवसाय बाहें फैलाकर खड़ा है। क्या आप बाहें नहीं थामेंगे? क्या आपको बारह हजार का मुनाफा नहीं कमाना है? अगर हाँ दोस्तों, तो चलो करते हैं वीडियो की शुरुआत और देखते हैं यह वीडियो हमें सौ यहां पर RIR मुर्गियों से किस तरह से बारह हजार का मुनाफा कमाने की एक अच्छी आसान टेक्निक देता है। तो दोस्तों, यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। वीडियो अगर आपको तहे दिल से पसंद आता है तो इस वीडियो को यहां पर लाइक करना मत भूलिए और यह वीडियो दोस्तों ज्यादा से ज्यादा मेरे जो किसान भाई है, मुर्गी पालक भाई है, उन तक पहुंचाने के लिए शेयर कृपया कीजिए दोस्तों। और आपको पता है शेयर करने के लिए खर्चा नहीं है और दोस्तों आपका एक शेयर हमारे मुर्गी पालक भाई की लाइफ भी बदल सकता है। इसलिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, जो जो आपके पास सोशल मीडिया के माध्यम साधन है दोस्तों, उनसे शेयर कीजिए। सब्सक्राइब हर बार रहता है दोस्तों, इसलिए वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आ जाइए, वहां पर एक लाल निशान दिखेगा सब्सक्राइब का, उसको टच करने के बाद बगल में एक आ जाएंगी घंटी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर आप ऑन करते हैं दोस्तों तो आने वाला हर वीडियो आपको वहां पर जल्दी से जल्दी मिलता है और मिलने वाला वीडियो आपके ज्ञान में बढ़ोतरी करता है। और आप सभी को पता है कि बढ़ने वाला ज्ञान हमारे व्यवसाय की वृद्धि का सबसे बड़ा रीजन है दोस्तों। और व्यवसाय वृद्धि के लिए आपको कमेंट्स में जो आप सवाल मुझ तक भेजते वह भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए कमेंट सेक्शन में सवाल भेजते चलिए, इनके जवाब आपको अगले वीडियो के साथ मिल जाएंगे दोस्तों। लेकिन वह जवाब देखने के लिए सब्सक्राइब करके कृपया नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी को ऑल करना मत भूलिए। तो देखो दोस्तों, मुर्गी पालन आपको सभी को पता है दुनिया का सबसे बेहतरीन, किफायती और कम लागत का व्यवसाय है। मुर्गी पा-, पालन यह चुनिंदा व्यवसाय में से एक व्यवसाय दोस्तों की जो गांव देहात में हो सकता है, महानगर निगम, नगर निगम, छोटा जिला, बड़ा जिला, शहर, यहां पर भी हो सकता है। मुर्गी पालन का व्यवसाय पंद्रह सोलह बरस का एक नौजवान युवा भी कर सकता है और सत्तर अस्सी बरस का एक बुजुर्ग व्यक्ति भी कर सकता है। दोस्तों, आप मुर्गी को धोखा दे सकते हैं लेकिन मुर्गी आपको धोखा कभी भी नहीं देंगी दोस्तों, क्योंकि दुनिया में बिना बैंक का एक ही एटीएम है जिसका नाम है दोस्तों मुर्गी, मुर्गी और सिर्फ मुर्गी। तो चलो दोस्तों, इस एटीएम का क्या राज है देखते हैं और आपको कैसा यह एटीएम हर दिन चार सौ यानी हर माह बारह हजार की कमाई करके देगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि छोटी जगह लेनी है दोस्तों। जगह अगर आपके पास यहाँ पर चार बाय पांच की भी हो तो उसमें एक छोटा सा शेड बनाइए और बाहरी तौर पर आप वहां पर दस बाय दस की जगह भी छोड़ दे और चार पांच पौधे लगा दे दोस्तों, तो वहां पर आपकी मुर्गियों का फीड एडजस्ट हो जाएगा।
और आप सभी को पता है कि सौ मुर्गियों को संभालने के लिए जो फीड लगता है वो कुछ ज़्यादा नहीं लगता है। हमारे पास गेहूं है, ज्वार है, बाजरा है, मक्का है, चावल है, तरकारी है, बहुत कुछ विधि है दोस्तों जिससे कि फीड तो एडजस्ट हो जाएगा, फीड की कोई बात ही नहीं है। बात रहेगी दोस्तों सिर्फ यहाँ पर टीकाकरण की। तो दोस्तों आप टीकाकरण के हमारे जो पुराने वीडियो देखिए दोस्तों वीडियो गैलरी में जाके, और सभी वीडियो में जो बातें बारीकी से बताई गई है ना वो सोचिए, समझिए और जानिए, और उसके बाद दोस्तों उसका इस्तेमाल कीजिए। और उसमें से कुछ समझ में नहीं आना, आपका भाई इंतजार है आपके कमेंट्स में, कमेंट्स का इंतजार कर रहा है, इसलिए कमेंट सेक्शन में सवाल भेजिए, आपका जवाब अगले वीडियो के साथ आपको मिल जाएगा। जब तक दोस्तों मेरा भाई भारतवर्ष का वह व्यवसाय में बढ़ोतरी नहीं करेगा, हर बेरोजगार को जब तक रोजगार नहीं मिलेगा दोस्तों, तब तक मेरी ये जो दोस्तों मुहिम है यह बरकरार रहेगी और बदस्तूर जारी रहेगी। सिर्फ मुझे आपके सहयोग की जरूरत है, आपका सहयोग मुझे मिलना चाहिए, बस इतनी आपसे गुजारिश है। तो देखो दोस्तों, हमने सौ RIR ब्रीड का क्यों चुनाव किया दोस्तों? तो देसी मुर्गी अगर नहीं मिल रही होगी तो दुनिया में भारतवर्ष में बात करेंगे दोस्तों तो रोड आइसलैंड रेड नाम की जो मुर्गी है दोस्तों, यह मुर्गी सबसे बढ़िया है, क्योंकि दोस्तों इसकी हाइट, इसके शरीर की बनावट टोटली देसी मुर्गी जैसी है। अंडों की साइज भी जो है दोस्तों देसी मुर्गी के करीब करीब तकरीबन तकरीबन वैसी है। और दोस्तों बॉडी वेट 1200 से लेके 1300 ग्राम जो कि देसी मुर्गी से मैच होता है। वजन जो होता है अंडों का वह भी लगभग 40 से लेके 45 ग्राम, यह भी बात देसी मुर्गी से एडजस्ट होती है। और दोस्तों जिस तरह से देसी मुर्गी हमें रंग बिरंग में दिखती है दोस्तों, कलरफुल, इतना ही फर्क है कि RIR नाम की यह मुर्गी दोस्तों आपको दिखेगी लाल, जो टोटल है दोस्तों इसकी बॉडी लाल तरह की होती है और सिर्फ इसका पंजा दोस्तों यहाँ पर पीला होता है, यानी इसका बॉडी का टोटल कलर लाले लाल हो जाएगा दोस्तों, और जो पंजा है सिर्फ वह दोस्तों वहां पर दिखेगा पीला, यानी यहाँ पर इसलिए इसको रोड आइसलैंड रेड कहा जाता है क्योंकि इसका पूरा बदन का कलर है दोस्तों यहाँ पर रेड यानी लाल। उसके बाद दोस्तों क्या RIR मुर्गी के अंडे सेल होते हैं? तो दोस्तों देसी मुर्गी के अंडों का शॉर्टेज होता है, इसलिए RIR मुर्गी के अंडों का जो डिमांड है दोस्तों बहुत ही बढ़ रहा है। हमारे भारतवर्ष में दोस्तों RIR मुर्गी की ब्रीड के जो दोस्तों टोटल डिमांड है उसमें लगभग हर साल 20 से लेकर 30 प्रतिशत की बढ़ोतरी हो रही है। इसका मतलब है दोस्तों बढ़ोतरी हो रही है, RIR की हैचरी चल रही है, इसके लिए इसका यहाँ पर एक ही मतलब है कि RIR की ब्रीड की डिमांड होगी तो ही हैचरी चलेगी दोस्तों। इसका मतलब क्या है, चूजा कब तैयार होगा? जब चूजे के लिए मार्केट होगी। और चूजे के लिए मार्केट कब होगी दोस्तों? जब मुर्गी वहां पर बड़ी होकर उसके अंडे बिकेंगे, मुर्गी बिकेंगी तो ही। इसका मतलब है चूजा बिक रहा है, मुर्गी बिक रही है, मुर्गा बिक रहा है, अंडा बिक रहा है, इसका मतलब है दोस्तों कि RIR मुर्गी का मार्केट अभी तो अच्छा है, लेकिन यहाँ से आगे बहुत ही अच्छा है। इसलिए दोस्तों मार्केट में आप निश्चिंत रहिए। हाँ, इतनी बात है कि देसी मुर्गी के अंडे से इसको मिलने वाला रेट है दोस्तों दो से लेके तीन रुपए तक कम मिलता है, बस इतनी बात है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि सर सौ RIR मुर्गी को संभालकर अंडों का प्रोडक्शन हर दिन कितना मिलेगा? लाख टके का सवाल है दोस्तों। यह बात एक समझ लो कि सौ RIR मुर्गी देसी मुर्गी के सर, सरी के हमें हर दिन 45 से लेकर 50 अंडे नहीं देती है। यह ब्रीड क्रॉस करने के बाद दोस्तों इसकी कैपेसिटी बढ़ाई गई और यह मुर्गी असल में दोस्तों यहाँ पर आपको 75 से लेके 80 अंडे भी हर दिन दे सकती है। लेकिन हमने अगर कम से कम 75 पकड़े तो हमारा यहाँ पर लाभ कम नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि कम बताकर अगर हमें ज्यादा मुनाफा मिलता है तो कोई दिक्कत, कोई यहाँ पर हमें शिकायत नहीं है, लेकिन ज्यादा बताकर कम मुनाफा मिलेगा तो दिक्कत है। इसलिए दोस्तों समझ लो कि 75 अंडे हर दिन आपको मिल रहे हैं, कभी 70 मिलेंगे कभी 80 भी मिलेंगे, लेकिन ऑन एन एवरेज दोस्तों आपको 75 अंडे मिल जाएंगे। इन 75 अंडों का पूरा कैलकुलेशन करेंगे दोस्तों आप, तो आप सभी को पता है कि देसी मुर्गी के अंडों को जो रेट मिलता है वो भारतवर्ष में करीब करीब 10 रुपए के एवरेज पे मिलता है दोस्तों। लेकिन आपको पहले ही बताया मैंने कि RIR मुर्गी के अंडों को मिलने वाला रेट 2 से लेकर 3 रुपए तक कम मिलता है, कहीं 7 है तो कहीं 8 है तो कहीं कहीं डिमांड ज्यादा हुई तो 9 तक भी मिलता है। लेकिन दोस्तों हम कम से कम पकड़ कर चलते हैं, इसलिए आपके मन में दिक्कत शिकायत नहीं आएगी। तो दोस्तों कम से कम रेट RIR मुर्गी के अंडों को मिलता है 7 का। अगर 7 का रेट और हर दिन के मिलने वाले 75 अंडों का गुना भाग यानी कैलकुलेशन कर दे दोस्तों, तो यहाँ हमारे पास जो राशि कुल तैयार हो रही है दोस्तों वह राशि है 525 रुपए हर दिन। लेकिन प्रतिदिन इतने मिलने वाली राशि टोटली हमारा प्योर मुनाफा है क्या दोस्तों? नहीं। लेकिन इस पर लगने वाले सबसे ज्यादा लागत है दोस्तों यहाँ पर फीड की, यानी खाने की और टीकाकरण की। तो दोस्तों हमें पता है कि फीड का कितना भी इस्तेमाल किया हमने तो भी दोस्तों 50% तक फीड हमारा आराम से एडजस्ट होता है। बाकी लेयर का फीड इसका इस्तेमाल करेंगे तो हमारा खर्चा हर मुर्गी के पीछे ज्यादा से ज्यादा 1 रुपए के करीब करीब बैठता है। 100 मुर्गियां और उसके साथ 10 मुर्गे दोस्तों, यानी हमारा दिन का खर्चा होगा 110 के करीब करीब ज्यादा से ज्यादा। यह खर्चा होगा, होगा दोस्तों खाने पर। और उसके साथ में सोचेंगे दोस्तों तो यह खाने पर का जो खर्चा है उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर टीकाकरण का और 10 से लेके 12 रुपए का खर्चा आपको हर दिन लग सकता है। यानी यहाँ पर दोस्तों आपके 125 रुपए ऊपर के चले भी गए 525 में से, तो भी दोस्तों तकरीबन तकरीबन हर दिन आपको यहाँ पर 400 रुपए का मुनाफा यहाँ पर मिल जाएगा। इसका मतलब क्या है समझ लो दोस्तों कि अगर आप प्योर मुनाफा शुद्ध लाभ हर दिन यहाँ पर 400 रुपए कमा रहे हैं, इसका मतलब है दोस्तों आप हर माह बारह हजार का प्योर मुनाफा कमा रहे दोस्तों। इतना मुनाफा किसको नहीं चाहिए दोस्तों। अगर आपको भी दोस्तों इतना मुनाफा चाहिए तो आराम से आप सौ यहाँ पर आर I R मुर्गियां लाइए, दस मुर्गे लाइए और उसके साथ छोटा सा अगर शेड बनाएंगे दोस्तों तो आप बारह हजार का मुनाफा कम से कम कमाएंगे। लेकिन दोस्तों इसमें से दो भी हजार चले गए तो सौ आर I R मुर्गियों से आप दस हजार का शुद्ध लाभ तो कमा सकते हैं। और सोचिए, आपको एक बार इसकी बारीकी, बीमारी सब कुछ समझ गया दोस्तों तो आगे चल के अगर आपका फार्म हजार के करीब करीब गया दोस्तों तो आप यहाँ पर एक लाख मुनाफा हर माह कमा सकते हैं। मुनाफा कमाने के लिए हमारे मन में विश्वास, जिद और दोस्तों मेहनत करने की तैयारी होनी चाहिए। अगर आपके पास यह सभी चीजें होंगी दोस्तों तो आप सौ प्रतिशत इतना मुनाफा कमा सकते हैं। सोचिए दोस्तों, आज हम बेरोजगार हैं, हमारे पास रोजगार नहीं है, जमा पूंजी नहीं है, हमारे पास फ्यूचर का कोई भी प्लान नहीं है। ऐसे वक्त में दोस्तों हमारे पास ना जमा पूंजी है, ना हमारे पास जमीन का बड़ा टुकड़ा है। ऐसे में ना हमसे खेती बाड़ी हो सकती है, ना हमें रोजगार मिलेगा। तो दोस्तों ऐसे में क्या हमारी पूरी जिंदगी हम ऐसे गुजरने देंगे? दोस्तों एक बेरोजगार युवा बनने से अच्छा है कि रोजगार वाला आप मुर्गी पालक बनिए दोस्तों। इसलिए मुर्गी पालन के व्यवसाय को चुनिए। आपको सौ मुर्गियों से नहीं होता ना, दस से शुरुआत कीजिए, लेकिन दस से पचास, पचास से सौ और सौ से हजार होने के लिए ज़्यादा देर नहीं लगेगी। अगर आपके मन ने ठानी, मेहनत कर ली और लगन से काम किया दोस्तों तो आप सौ प्रतिशत यहाँ पर कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन आपके मन में अगर विश्वास हो तो ही व्यवसाय की शुरुआत कीजिए। आधे अधूरे मन से किया हुआ व्यवसाय आपको उचित लाभ नहीं पहुंचाएगा। तो दोस्तों आप सभी को व्यवसाय के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक। आपका चहीता चैनल INDIAN MURGI PALAN आपकी सभी दिक्कतों और शिकायतों को दूर करने के लिए आपके सेवा में हाजिर होता रहेगा। इसलिए दोस्तों INDIAN MURGI PALAN इस यूट्यूब चैनल से जुड़ते रहिए और यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। आपके कुछ सवाल होंगे तो भी भेजते चलिए, आपका हर सवाल का जवाब अगले वीडियो के साथ दिया जाएगा दोस्तों। और साथ ही में एक बात जान लीजिए कि लाइक करना आप भूलते हैं, इसलिए दोस्तों फटाफट से अभी का भी एक लाइक कीजिए और यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे ज़रूरतमंद दोस्तों में भेजिए। इसलिए आप यहाँ पर शेयर वीडियो को कर सकते हैं, personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat का इस्तेमाल कीजिए और वीडियो की लिंक शेयर कर दीजिए ताकि आपको यहाँ पर पूरा नॉलेज मिल सकेगा। और सब्सक्राइब रहा होगा तो वीडियो की जो दाई साइड है वहाँ पर निचली तरफ आ गए दोस्तों तो एक लाल निशान दिखेगा सब्सक्राइब का, उसको टच करने के बाद बगल में जो घंटी आती है उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर ऑन करते तो आने वाला वीडियो आपको वहां पर जल्दी से जल्दी मिल सकता है। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहेते चैनल INDIAN MURGI PALAN में आपको सदैव मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।